मेरे पापा ने ये जर्नी 1986 में चालू की थी 200 स्क्वेर फीट के सोरूम से वो हमारे पास जो टीम है ना वो हम लोग प्राउड के साथ बात कर सकते हैं कि वो इंडिया में नंबर वन टीम है कि आये अबाई रेफ लुग प्रेश बाई पाउड कि अबाई धरेश भी बाती को अबागाँ पिर शुथी वो इस विए ट्रॉट स्क्राइब टॉप टॉट प्रेश्यानिए करनें अबस्क्राइट को बाती हुआ को जी मैं कि नहींजन स्यावेत से जुब करो मेंहें तरक जी मी करें हो। इस मैंशेठी च皈 थिए तक और वास्परिनसांटिय। रहा झाल चार्पी। जुब्टकार ने कि पींक टांथ कि पीनिजनगी तरक टावी निलिल्ट सेंटर टारच पट छूल लिवशよね हमारी निव जो है वो तीन चीज़ों से बने हुई है हमारे कॉस्टमर्स जो एक नंबर पर हैं सेकेंड है हमारी टीम और थर्ड होते हैं हमारे वेंडर्स जो हमारे लिए मैनुफेक्टरिंग करते हैं मैंने पहली बार इतना बड़ा शोरूम पुरे महराष्ट्रो में देखा है मैं तो थक गई उपर से नीचे चलते चलते लिकिन मेरी आखे नहीं थकी क्योंके डिजाइन इनके इतने बढ़ी हैं इतने बढ़ी हैं इतने प्यारे हैं I think सबसे मज़दार बात जो मुझे लगी और जो आज भी मैं ये पीस पेनी हूँ मैंने पूरा ढून लिया ऐसा सेम पीस है ही नहीं दुकान में बहुत अच्छी दुकान बहुत अच्छे प्रड़क्स उससे बड़ी बात जो जो फैमिली है इसके पीछे वो बहुत अच्छे हैं कि ये अमेशा बिजनेस हो या कलेक्शन और कुछ भी हो उसके पीछे जो लोग है उसके ओपर डिपर डिपंट करता और ये परिवार वाके यह भुट ही खुमसूरत परिवार है सोगा इविश ये एंटाइ फैमली इंद टीम अव काला मंदिर अवे बाइबस गवार्स कि अच्छा परिवाली का यह सबसे बड़ा बढ़या और अच्छा सोरोम है और यहां पर जिसनी मतलब कॉलिटी डिजाइन जहां पर देखें फूरा बोरी वली माई कोई भी सोरोम में नहीं देखा कि अच्छास्वार्स